स्वागत है स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्वेश्चन है solid sphere of mass capital M and radius R has a aspherical cavity of radius r by 2 such that the center of cavity is at a distance r by 2 from the center of the sphere. तो पहले एक इस तरह से हम स्फीयर बना लिए और इसमें बना देते हैं एक cavity. सेंटर इसका कहाँ पे होगा, तो सेंटर कहीं यहाँ पे होगा और इसके आ, इसका radius कितना आर है, तो हमको एक आर बाई टू radius का cavity बनाना है। आर बाई टू radius का cavity अगर हमको बनाना है तो कुछ ऐसा हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा और ऊपर बनाना चाहिए मेरे को, चलो ठीक है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये जो cavity है ये हम बना चुके हैं, ये मेरा सेंटर था, ठीक है, और ये पूरा कितना है, तो ये पूरा आर है, तो इसका जो cavity बना इसका radius आर बाई टू होगा और इसका जो सेंटर है वो बड़े वाले स्फीयर के सेंटर से आर बाई टू पे। सारा डेटा हम यहाँ जो दिया है उसके हिसाब से बना रहे हैं। इसका mass m है, radius r है, तो इसका मास कितना हो जाएगा, इसका मास हो जाएगा एम बाई एट, क्योंकि इसका radius कितना आर बाई टू, ठीक है। तो cavity का जो मास होगा एम बाई एट होगा, radius आर बाई टू होगा, क्योंकि देखो टोटल वॉल्यूम अगर बड़ा वाला का बात करेंगे तो volume four by three pi r cube होगा, तो इसका मास कितना एम है, तो छोटे वाले cavity का बात करें तो four by three pi r by two का होल क्यूब, तो ये वन बाई एट हो जाएगा, है ना। तो अगर हम सपोज करो कि बड़े स्फीयर में से एक छोटा स्फीयर काट के निकालते तो बड़े स्फीयर का mass m होगा और जो छोटा स्फीयर यहाँ से काट के निकालेंगे उसका mass m बाई एट होगा। cavity का कोई मास नहीं होगा, हम cavity की मास की बात नहीं कर रहे, हम बड़े स्फीयर में छोटा स्फीयर जो कट के निकल रहा है उसका mass m बाई एट होगा और radius आर बाई टू होगा, ठीक है। तो अगर इस cavity के अंदर एक mass m रखते हैं, is placed inside the cavity at a distance r by four from the centre of the sphere, मतलब कि यहाँ पर, यहाँ पर ये जो स्फीयर है इससे r by four, r by four distance पे यहाँ पर एक मास अगर हम रखते हैं तो उस पर फोर्स बताना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे कि जो mass m है जहाँ पे रखा हुआ है वहाँ पर टोटल वैल्यू निकाल लेंगे हम इसका, total value gravitation gravitational field का टोटल वैल्यू वहाँ पे हम निकालेंगे। तो हम बड़े वाले का पहले निकाल लेते हैं। तो बड़े वाले स्फीयर की वजह से जो ग्रेविटेशनल फील्ड हो जाएगा वो हो जाएगा G M up G M into X upon R का क्यूब। ये फार्मूला पढ़ाए थे हम कि G M X by R cube, क्योंकि देखो जो बड़ा स्फीयर है उसके लिए ये सेंटर है और ये जो point R by two R by four जो पॉइंट है ये एक्स डिस्टेंस पे, तो ये एक सेंटर है, इनसाइड इनसाइड पॉइंट है, ये क्या है इनसाइड पॉइंट। तो solid sphere का इनसाइड पॉइंट पे जो ग्रेविटेशन फील्ड का वैल्यू होता है वो इसी फार्मूला से आता है। और यहाँ पर जो वैल्यू है वो G M upon R cube into X का वैल्यू कितना लेंगे आर बाई फोर। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि ग्रेविटेशनल फील्ड जो आया है आर बाई फोर पे बड़े स्फेयर की वजह से वो G M by four R square आया है, समझ गए। तो इतना आ चुका है, क्लियर है। अब देखो, अब यहाँ पर ये बड़ा स्फेयर हो गया। अब जो छोटा स्फेयर है जिसको काट के निकाला जाएगा, जहाँ पे cavity बन जाएगा, उसकी वजह से अगर ग्रेविटेशनल फील्ड निकाले और उसके भी सेंटर से ये जो पॉइंट है वो आर बाई फोर डिस्टेंस पे ही रहेगा, क्योंकि टोटल आर बाई टू था, तो ये आर बाई फोर डिस्टेंस पे रहेगा और ये भी इस छोटे स्फेयर के लिए इनसाइड पॉइंट ही होगा। तो इसीलिए जी इंटू मास इसका M by eight into distance कितना है, एक्स की जगह आर बाई फोर अपॉन इसका radius आर बाई टू का होल क्यूब, ये कर दिए। तो यहाँ से ई टू इक्वल टू आ जाएगा जी एम आर और ये एट फोर जा thirty two divided by R cube upon eight, आठ से चार बार में कट जाएगा तो ये हो जाएगा, एक आर भी कट जाएगा। So G M upon four R cube था यहाँ पे, फोर आर स्क्वायर, ठीक है। तो G M by four R square यहाँ पे जो छोटा, जो छोटा वाला था, ठीक है, जो छोटा स्फेयर जो यहाँ से काट के निकाला गया है, उसकी वजह से अगर हम ग्रेविटेशनल फील्ड का वैल्यू निकालते हैं at a distance R by four from its centre, तो उसका वैल्यू भी कितना आ रहा है, G M by four R square, okay, ठीक है। तो चलो इतना अब हम लोग कर लिए, अब हम तुमको समझाने जा रहे हैं कि आगे का मेथड क्या रहेगा, ठीक है। तो इसको थोड़ी देर के लिए मिटा रहे हैं हम, आ, कुछ डेटा है जो हम यहाँ नोट करके रख लेते हैं, ठीक है। ई वन और ई टू का वैल्यू लिख लेते हैं। ई वन का वैल्यू आ चुका है G M by four R square और ई टू का वैल्यू आ चुका है G M by four R square, ठीक है, ये आ चुका है। बाकी और काम करनी है तो इसको हटा दे रहे, ठीक है। तो इस तरह से हम दोनों निकाल लिए। अब ध्यान से देखना, अब तुमको समझ में आएगा कि क्या करने वाले हैं हम यहाँ पे। चलो अब देखो जो वैल्यूज़ आया है, ये पहला तो बड़े वाले मास की वजह से ये सेंटर था इसका, ये आर बाई फोर डिस्टेंस पे ई वन का वैल्यू आया। देखो ई वन किधर होगा, सेंटर की तरफ होगा, क्योंकि ये पूरा point mass सेंटर पे मान सकते हैं हम। तो ई वन का वैल्यू इस तरफ हो जाएगा। फिर इसके साथ हमको सब्ट्रैक्ट करना है, किसको सब्ट्रैक्ट करना है, तो ई टू को। ई टू यहाँ पर है और ये इसका cavity का सेंटर है, इसका mass m था, radius r था, इसका mass m बाई एट था, radius आर बाई टू था, और इसके सेंटर से यहाँ पर जो ई टू है ये भी इसके सेंटर की तरफ होगा, है ना। देखो ग्रेविटी का वैल्यू जो होता है वो towards the centre of the sphere होता है, तो ई वन ई टू मतलब ग्रेविटेशनल फील्ड जो है वो टुवर्ड्स the centre, यहाँ भी gravitational field towards the centre. तो ई वन का जो वैल्यू है उसको हम लिख सकते हैं, ई वन का वैल्यू को वेक्टर फॉर्म में लिख सकते हैं G M by four R square, ठीक है, I cap, sorry minus I cap negative में, और ई टू का वैल्यू हम लिख सकते हैं G M by four R square into I cap. Clear है? तो net net electric net gravitational field will be equals to E one, ठीक है, माइनस ई टू। क्यों ई वन क्यों लिख रहे हैं E one minus E two? क्योंकि हम इसमें से मास को हटा रहे हैं, ठीक है, हम मास को ऐड नहीं कर रहे ला करके, इस वजह से E one plus E two मत लिखना, बल्कि E one minus E two लिखना। क्लियर है? तो यहाँ से आ जाएगा G M by four R square I cap minus में फिर minus G M by four R square I cap, तो दोनों मिलके क्या हो जाएगा minus two G M upon four R square I cap, या फिर minus G M by two R square I cap. और माइनस आई कैप इसका डायरेक्शन है, तो केवल अगर मैग्नीट्यूड की बात करें तो ग्रेविटेशनल फील्ड मेरा उस पॉइंट पर जहाँ पर स्मॉल एम रखा हुआ है वहाँ पर आ चुका है G M by two R square. तो हमको क्या चाहिए था, फोर्स चाहिए था, तो force is equal to mass into gravitational field कर सकते हैं, तो फोर्स इक्वल टू आ जाएगा G M M by two R square, G M M by two R square, option number C जो है इसमें सही हो जाएगा। तो अब उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा किस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। देखो एक बार सम अप कर लेते हैं। पहले तुम ई वन निकालोगे, किसकी वजह से, बड़े स्फीयर की वजह से, कहाँ पे, जहाँ पे point mass M रखा हुआ है, स्मॉल एम। फिर तुम ई टू निकालोगे, किसकी वजह से, तो जो काट के निकालने वाले उसकी वजह से। अब चूंकि हम काट के निकाल दिए इसीलिए नेट ग्रेविटेशनल फील्ड निकालने के लिए दोनों को घटा देंगे, डायरेक्शन भी लिख लेना minus I cap I cap, उसके बाद घटाना, नहीं तो तुम क्या करोगे, जीरो कर दोगे, ठीक है, दोनों को घटा के जीरो कर दोगे, फिर बोले सर जीरो तो ऑप्शन में आई नहीं, तो इसलिए तुम दोनों का डायरेक्शन लिख करके माइनस करना, इसमें गलती नहीं होगा। तो नेट ग्रेविटेशनल फील्ड आ जाएगा जहाँ पे point mass small M को रखने वाले हैं, तो नेट ग्रेविटेशनल फील्ड आ गया, उसको मास से मल्टीप्लाई कर दो, फोर्स आ गया। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। उम्मीद आप समझ पाए होंगे। Thank you so much for watching.